पावन अवसर पर काश्वी के घाटों पर भब नजारा देखने को मल रहा है। दीपों की लड़ियां और रंगीर ज़ारों से घाट जगमगा रही है। घाटों पर भक्तों की भीर उमर रही है। हर कोने में उत्सों का महौल है। तो वरनसी में आज देव दीपावली मनाई जार ही है। 84 घाटों पर 15 लाग से ज़ादा दिये जलाए गए हैं। और मुख्यमंत्री योग्या दितनात ने आज दीप प्रजुलित करके सबसे पहले देव दीपावली का शुभारम किया। मुख्यत ठीके तोर पर उपर राश काशी में मौझूद हैं देव दीपावली के साक्षी बनने के लिए हर तरफ रोश्नी से जगमगाई काशी नगरी नजर आ रही है। तो काशी में आज देवों की दिवाली है। हर घर को सजाए गया है, हर मंदिर को सजाए गया है, सभी घाटों को सजाए गया है। वारणसी के गंगा घाट पर दिये जलाने के साथ ही देव दुपावली की आफचारिक सुरुवात हो गई है तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरीके से दीपो की माला गंगा घाट पर जलती भी दिखाई दे रही है और आज लगबग 11 लाग से भी अधिक दिये काशी के इन गंगा घाटों पर टिम्टिमाते हुए दिखाई देंगे तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरीके से जो यहाँ पर शर्धालू है वो लगातार दिये जला रहे हैं और साथ ही में लोग जो है एक दूसरे को बधाई भी दे रहे हैं काशी में आज अपने जो पित्र है यानि की जो पूर्वज है उनके लिए भी खास्तोर पर दीबदान करने की परंपरा रही है लाखों लोग गंगा के घाट पर उम्ड़े हुए हैं तस्विरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से भारी जो जनसमू है वो काशी के इन घाटों पर दिखाई दे रहा है मानेताओं के अनुसार आज के दिन ही भगवान शिव ने तृप्राशूर नामक असूर का वद किया था और उसके बाद देवताओं ने जमीन पर उतर कर दिपावली मनाई थी काशी के इनी घाटों पर तो उसी परंपरा का निर्वहन आज भी यहाँ पर किया जा रहा है जहां लाखों लोग यहाँ पर दीब जला रहे हैं तो वहीं बदलते हुए शरूप के साथ लेजर लाइट सोका आवजन किया जा रहा है नमो घाट का अप्टारिक सुभारम हो रहा है और दूर दूर से यहाँ पर परेटरक देव दिपावली के इस महा उस्तव में शामीर होने के लिए पहुंचे हुए है तो आज पूरी काशी नगरी दिवाली के इस रंग में पूरी तरीके से रंगी वही दिखाई दे रही है और सभी यहाँ पर एक दूसरे को बदाई दे रहे हैं कहां से आई हैं? बीच उसे आए हैं कैसा लग रहा है देव दिपावली का है? मेरा पहली बार है यहां बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत नया है आप देखिए किस तरीके से लोगों का जो हुजूम है वो गंगा घाटू की तरब आतावा दिखाई दे रहा है और ये सिलसला अभी लगातार पूरी रात इसी तरीके से जारी रहने वाला है मानो ऐसा लगता है कि गंगा घाट के गिनारे एक नया शहर बस गया हो देव दिपाली का इस महा उस्ताव में सभी अपने आपको सम्मिलित करते हैं और दिये ज़ला कर अपने पूरवजों को याद करते हैं बहुत अच्छा लगता है सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर पूर्णिमा के दिन होता है वो जादा यहाँ पर खास है तिरे को बहुत अच्छा लगता है मैं भी हार सी हूँ और हर दीदी वाले में यहाँ हाजिर हो जाते है वारनसी में देव दिपावली में आज नजारा कुछ ऐसा है कि लगता है कि आकास गंगा के थारे तारे जमीर पर उतर आए हैं तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से लाखो दिये टिम्टिमा रहे हैं और पूरा बनारस इस समय रोष्णी से नहाता हुआ दिखाई दे रहा है गंगा की महा आर्थी हो रही है लाखो लोग यहां पर इखटा हैं सिर्फ बनारस नहीं बलकि बनारस के आसपास से देश के कोने कोने से आपर सबसे ज़्यादा बिदेशियों की संख्या भी देखी जा रही है लगबग चार से पांच लाक लोग वो बाहर से भी आये हुए हैं पूरा गंगा घाट इस समय शर्धालूओं से भरा हुआ है और देव दिपाउली के इस महा उस्वपर लोग अपने आपको समिलित कर रहे हैं मानेता है कि देव दिपाउली के दिन जो कार्तिक पुर्णिमा के दिन मनाई जा रही है यहाँ पर दीबदान करने से जो पुर्वज होते हैं उनकी आत्मा को शांती पहुंसती है और उनका आशिश प्राप्त होता है और इसलिए देव दिपावली के दिन खासतोर पर दीबदान की परंपरा है और दीबदान करते हुई हाँ पर आपको हजारों लाखों लोग भी दिख जाएंगे इसके साथ ही जो बजडे पर और नाव पर सवार जो लोग हैं वो अलग ऐसास ले रहे हैं कि सरीके से गंगा के लहरों के सामनंतर गंगा आरती के दिर्श को देखने का साथ ही दुलहन की तरह सजे गंगा घाट को निहारने का तो अदभुत और अलोकिक ऐसास है मानो ऐसा लगता है कि स्वर्ग अगर कहीं है तो देव दिपावली के दिन काशी में है और उसकी अनुभूती आज वारनसी में हो रही है और इसलिए लाखों की संख्या में जो श्रद्धालू है वो राद भर इसी तरीके से गंगा तो काशी में देवों की दीपावली आज मैंना आई जा रही है महादेवों की नगरी भब तरीके से सजी हुई नजर आ रही है हर तरह भक्तों और श्रद्धालूं का रिला दिखाई दिय रहा है सभी घाट खचा-खच भरे हुए हैं टूरिस्ट पहुंचे हुए हैं धीपावली का आनंद ले रहे हैं लुत्पुठा रही हैं हर तरफ रौश्णी के च्छाटा बिख्डवी दिखाई दे रही है सभी घाटों को बेहत भब तरीके से सजाये ग्या है काशी विश्चुनात मंदिर को भी बेहत खोफसूरत तरीके से सजाये गया है तो हर तरफ रोशनी की जगमगाहट देखने को मिल रही है और आज पूडमा भी है तो चान भी अपनी रोशनी से काशी की नगरी को रोशन कर रहा है तो तस्वीरे आप देख सकते हैं किस सरे से आज भगवान भुरेनात की नगरी काशी बेहद खोपसूरत दिखाई दे रही है तो देव दीपावली पर बेहद भब नजारा भगवान भुरेनात की नगरी काशी का पूरी नगरी बेहद खोपसूरत तरीके से सजी हुई नजर आ रही है करेब पंद्रा लाग से ज़ादा दिये चौरासी हाटों पर जलाए गए हैं चालिस से ज़ादा देश बरश्बर से तमाम शर्धालू आज देव देपावली में शामिल होनी के लिए पहुंचे भूरी में हैं बह्त खास दिन होता है भ्याद думаю पंद्रदिन माना जाता है देव देव देपावली का दिन मानते हैं कि देवता इस दिन स्वर्ग से धर्थी पर अया थे और इसी व आज के दिन स्वर्ग से सभी देवता आय थे और जब काशी आय थे तब काशी के लोगों ने देवताओं का वीहर्धभव तरीके से स्वागत किया था और तब ही से यह परंपररा चलती आ रही है देव को और देवक ब्रkum वली में शामिल होने के लिए तो देव Krista दीपावली में शामिल होने के लिए पूरे देश भर से तमाम जो शद्धालू हैं भगवान भुलनात के भक्त हैं सनातन धर्म से जुड़े लोग हैं वो इसमें शामिल होने के लिए पहुंसते हैं और देव दिपा-वली हर बार इतनी खास होती है कि जो टूरिस्ट ही वो भी दिपा-वली को देखने के लिए आकर्शित होते हैं ठ्रेक्ट होते हैं और देव दिपा-वली में शामिल होने के लिए माला जहा है कि आज 40 से जाता देशों के लोग काशी पहुंचे हुए हैं और बहुत खोबसूरत नजारे का लुथ उठा रही हैं काशी की नगरी के लोगों में तो उत्सा है ही साथी साथ बाहर के देशों से आए लोगों में भी बहुत उत्सा देखने को मल रहा है देव दीपावली को लेकर तो ब